वेलकम अमर सर योटूब चैनल इस पर आप सबुन का स्वागत है आज हम लोग प्रॉफिट अन लॉस लाव और आनी पर हिंदी और इंग्लिस दोनों में ठेर सारे कुश्चन्स करेंगे मैं डेटेल एक्स्प्लेइन करूँगा जो अबजेक्टिव वे है उसे भी एक्स्प्लेइन करूँगा रियल में ये इंट्रेस्टिंग चैप्टर है इंपॉर्टन भी है तो इसमें आईए आगे बढ़ते हैं हिंदे इंग्लिस दोनों में है तो शुर्वात होती है इस कुश्चन से थोड़े आसान कुश्चन के साथ आगे बढ़ेंगे और धीरे धीरे ये सिलसला आगे बढ़ेगा सबसे पहले देखिए क्या है कबीर बाइज अन आर्टिकल विथ 25 परसंट डिसकाउंट और इट्स माक्ट प्राइस माक्ट प्राइस पर 25 परसंट डिसकाउंट के साथ कबीर एक वस्तू को खरीदता है कई मेथड से कई तरीके हैं जिन से आप इनको सॉल करेंगे सबसे पहली बात है एक फरस्ट मेथड मैं बताता हूं फ्रैक्शनल मेथड ठीक है जिसमें रियल वैल्यू से शुरू होता है दो तिन तरीके से बात करेंगे वह कहां से शुरू होगा 660 रुपीज तो देखिए 660 रुपीज लिजी और यह क्या है तो यह सेलिंग प्राइस है कब सेलिंग प्राइस है तो 10% प्राफिट पर सेल करने पर यानि 110 प्राइस है तो कॉस्ट प्राइस क्या है 100 वाइ 110 क्योंकि कम होगा कम होगा 10% profit parcel किया गया cost price कम होगा यह cost price हुआ लेकिन cost price क्या है तो जो mark price है उस पर 25% discount के साथ मिला है that means यह 75% है तो mark price क्या है यानि कि यह है यह पहला तरीका हुआ ऐसा क्यों हो रहा है कि ऐसा क्यों हो रहा है कई तरीके से आप बात कर सकते हैं जैसे मान लिजे कि यह cost price है इस पर 10% profit पर sell हुआ जबकि खरीदा कितने पर गया था mark price पर discount के साथ discount माने कितना तो 25% discount पर यह खरीदा गया था तो mark price 25% discount and this is given rupees 660 तो यह mark price क्या 660 selling price है यह selling price है यह selling price है 10% profit के साथ है तो what is 100% cost price निकला cost price यह 25% discount के बाद है तो 75% है तो what is 100% बोले यह सबज में आया इसको आप solve करेंगे देखिए यह six times है यह 75 का मतलब क्या हुआ 4 by 3 यानि 3 से आप बोले this यानि की 800 रुपीज बोले clear यह first method हुआ second method ratio method है कभी कभी क्या होता है यह framing करने में जल्दी में बनता नहीं है लेकिन ratio method ultimate है देखिए यह बताता हूँ यह marked price है this is marked price जिस पर की discount के साथ आया 25% discount के साथ यह आया यानि खरीता गया और यहां से फिर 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 10% profit पर sell किया गया and selling price is given हम लोगा ratio method में क्या करते हैं जानते हैं अगर हम 100 मानते हैं तो 25% discount का मतलब 75 तो इसको हम simple ratio बना लेते हैं तो यह क्या होगा 3 is to 4 ठीक है और यहां से 10% profit पर बेशने का मतलब करने का मतलब हुआ कि अगर यह 100 है तो 110 पर sell हुआ बोलें तो यह 110 पर sell हुआ ठीक है यानि कि 10 is to 11 अब एक scale पर लाते हैं इस second method की बात हो रही है one scale पर तो इसको equal करना है यह ratio है ना ratio है हम लोग क्या निकाले हैं समझिए mark price cost price का ratio 4 is to 3 और cost price selling price का ratio 10 is to 11 हम लोग इसको equal बनाते हैं calcium लेते हैं 3 और 10 calcium 30 तो इधर दोनों और हम 10 से multiply करते हैं और यहां दोनों और हम 3 से multiply करते हैं बस खत्म this is 40 this is 30 and this is 33 यह one scale पर आया यानि mark price 40 है तो 25% discount के साथ 30 हमारा cost price है जिस पर खरीदा और वहां से 10% profit पर सेल किया and this is equivalent to दिया हुआ है rupees rupees 660 तो यह कितना times है बुरिये 20 times है तो हर value को 20 times होना है this is 20 times हमसे यही पूछा भी गया था कि यह क्या है marked price क्या है rupees 800 answer क्या है 800D नेकि ऐसा है यह एक अच्छा तरीका है first method लेकिन कभी कभी framing में problem होता है fractional method में भी बहुत सारे student को problem होता है पर यह तो ultimate है कितना भी टेड़ा number हो यह problem होने का सवाल नहीं है ठीक है चले अगले question क्यों second question क्यों second question में आई a CD was sold at a profit of 12.5 percent ठीक है अगर 100 cost price है तो 112.5 percent profit if it had been sold at a profit of 15 percent it would have gained him rupees 10 more the cost price of the series यह तो बहुत आसान है 12.5 percent and 15 percent difference is 2.5 percent difference is 10 rupees 4 times so 400 is answer जल्दे बुलिये सारे ही questions previous years के memory best है इन्हीं ऐसे ही questions exam में आने हैं जिनको तुरण solve करना है मैं बताता हूँ देखिए ऐसा यह है क्या यह है क्या यह cost price है यह 100 rupees है first selling price पहली बार अगर sell किया जाता है तो कितने profit पर तो 12.5 percent profit पर इस पर यानि की 112.5 क्यों करें हम जरूत क्या है दूसरी बार sell करते हैं तो यह 15 percent profit पर यानि जो selling price है second वाला यह तो यहां से यहां तक क्या होता है 15 percent profit यानि की यह gap क्या है यह gap तो 2.5 ही हुआ ना और अगर हम real scale की बात करेंगे तो इस gap इस gap दोनों विक्रे मुल्यों में selling prices में 10 rupees का difference है यह दिया हुआ है तो what is cost price यह पूछा है बोले यानि हमने क्या लिखा हमने क्या लिखा देखिये हमने लिखा 2.5 is equivalent to rupees 10 आप इसको 2.5 percent भी बोल सकते हैं चलिए what is 100 percent इधर से यह four times है तो इधर से भी four times होना चाहिए यानि की 400 rupees होगा ना देख लेजिए ठीक है यह second question था इसके बाद आई थर्ड कुस्चिन क्यों चलते हैं थर्ड कुस्चिन देखिये if the discount sales reduces from 3 and 1 by 2 percent to 3 and 1 by 3 percent what difference does it make to purchase for rupees 12,102 rupees देखिये पहले एक discount है थोड़ा discount कम हो गया तो अब क्या होगा हमें ज्यादा pay करना पड़ेगा तो अगर 12,102 rupees का हमारा purchase होना है तो उस पर discount में exchange से क्या फर्क पड़ेगा तो 3 percent 3 percent तो clear है 1 by 2 और 1 by 3 का difference 1 by 6 होता है यानि 1 percent का 1 sixth तो देखिये हमें क्या निकालना है 1 by 6 percent निकालना है is equal to what जो पैसा दिया है वो 100 percent है तो उसका 1 percent क्या होगा 1 percent क्या होगा 1 percent इतना होगा की नहीं यह मुझे बताई क्योंकि 100 percent किसको बोलते है 100 percent किसको बोलते है यह जो रुपीज है रुपीज है 12,102 है ना तो 100 percent 1 percent इतना तो 1 by 6 percent माने 1 sixth 1 sixth 1 sixth of 12,100 two or two places के बार decimal पर देखिये अब आप इसको डिवाइड कीजी बस डिवाइड कीजी यानि कहने का मतलब यह हुआ की की रुपीज 20.17 एंसर बोले है यह समझ में आया 20.17 एंसर C C is the answer ठीक है इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं next question की हो next question देखते हैं a businessman marks his goods at such price that after allowing a discount of 15 percent he makes a profit of 20 percent the mark price of an article having cost price of rupees 170 एक तो हम 170 लेके बात कर सकते हैं कभी कभी framing में दिक्कत होती है यहां पर 170 रुपीज क्या है cost price है और इस पर profit होता है कितने का 20 percent का 20 percent का तो selling price निकलेगा 20 percent कितना वह 34 रुपीज तो profit हुआ तो sell कितने में किया 20 percent दूसरा तरीका यह जो निकालेंगे is equal to is equal to is equal to देखें is equal to 204 into 100 by 85 इसमें हुआ जिसमें हम लोग वैल्यू को शुरू में लेके बात कर रहा है यह 17 से न कटे हो नहीं सकता माली यह समझ में नहीं आ रहा है तो सबसे अच्छा है कि 2 से multiply कर दीजी तूसे जैसे ही multiply करेंगे यह 170 हो जाएगा अब आपको सब कुछ दिखेगा सब कुछ दिखेगा 17 से देखें यानि यह कितना आया 240 240 रुपीज एंसर यह एक तरीका हुआ ठीक है यह first method हुआ जिनको भी problem हुँ यह basic याद रखें कि profit हमेशा cost price पर होता है और discount हमेशा mark price पर होता है यह first method हुआ ठीक है इसको देखिए अब second method से बात करते हैं ठीक है second method में क्या है जो ratio method हम लोग बात कर रहे थे तो सबसे पहले देखिए cost price है और उपर लिखता हूं यह cost price है यह अगर हम मान लेते हैं 100 तो selling price क्या है तो 20% profit होता है 120 हम इसको simple ratio लेते हैं simple ratio क्या हुआ 5 is to 6 वह cost price और selling price का यही ratio है और mark price के साथ चुकि 15% discount ऐसा क्यों हो रहा है क्योंकि 20% profit लेना है हो रहा है और ऐसा क्यों हो रहा है क्योंकि 15% loss हो रहा है यानि अगर हम इसे 100 मानते हैं तो 15% loss होने पर क्या हो डिसकांट होने पर क्या हो गए 85 इसको ठोड़ा एजी बना लेजे यह हुआ 17 यह हुआ 20 यानि 17 एं 20 का ratio है यानि कि 17 and 20 का ratio है, जल्दे बोले, हम चाहे तो माल लिजे सबों को मिटाते हैं, बोले 5 is to 6 and 17 is to 20, एक स्केल पर लाने का तरीका होता है, इसको 1 बनाना है, इक्वल बनाना है, तो 17 to 6 समझ लिजे, इसको 17 से multiply कर देते हैं, कर सकते हैं क्योंकि ratio है, इसको 6 से कर देते हैं, बस ह हो गया, अब ये सभी एक स्केल पर आ गया है, अगर ये 85 है, 85 नहीं करते हैं, क्यों करें 85, देखिए factorize, चुकि हमें जो value निकालना है, वो factorize है, तो 5 देखिए, ऐसा है, कि हम लोग ऐसे ही रने देते हैं, 5 into 17 है, और ये 17 into 6 है, ऐसे ही रने देजे, और ये 20 into 6 है, क्योंकि आगे आपको सभीदा होगी, अब इसमें से क्या दिया हुआ था, आपको दिया हुआ था, कि cost price, तो cost price ये दिया हुआ था, rupees 170, देखिए, 17 से 10 times, 5 से 2 times, क्या हो रहा है, डबल हो रहा है, तो हर चीज डबल, हम लोग उसे पूछा गया था, mark price, तो ये भी double, डबल होने से क् अहले से देखिए, 120 था, 240, answer, वैसे ही, selling price भी निकाला या सकता था, this is second method, पुलिया, समझ में आ रहा है, अगे पड़े, अगले question क्यों, next question है, 5th number, the least price of a watch is 160, उस पर जो सुचित मुल्य होता है, 160, after two successive discounts, it is sold for Rs. 122.40, if one of the discounts is Rs. 10, what is the rate of second discount, देखिए, बताता हूं, this is marked price, इस पर one discount, then another discount, और फाइनली, फाइनल, फाइनल, तो अगर हम इसे माल लेते हैं, marked price के बाद, इसको जदी हम 100 माल लेते हैं, तो, इस price तो दिया ही, वह है, 160, 100 क्यों माने, 100 मान के भी बात कर सकते हैं, लेकिन क्या जरुवत है, हम लोग 160 से ही बात करते हैं, यह 160 है, इस पर first discount जो है, वो 10% का है, तो 10% का माने क्या हुआ, 16 रुपेश का discount, 10% discount के साथ, 16 के साथ, यह कितने पर मिलेगा, 144, 144, और यहां से जो discount मिला, तो फाइनली यह 122.40 पर मिल रहा है, देखिए, ठीक है, तो अगर 22 होता, तो 22 नहीं point है, तो 21.60, इतने रुपेश का discount मिल रहा है, और यह discount इसका कितना percent है, यही तो बताना है न, यह discount कितना percent है, तो देखिए, कुछ सीधा रहेगा, 10%, 14.4, 5%, 7.2, तो यह 15% नहीं समझे, देखिए, 14.4 होने से 10% हुआ, और अगर 7.2 हो, तो 5% हुआ, तो देखिए, तो 21.6 हुआ, तो क्या यह 15% नहीं हुआ, discount ऐसे ही होता है, सीधा सीधा होता है, तो answer क्या हुआ, 15% discount, ठीक है, तो आज के class में यहीं तक, यह सिलसिला chapter wise question देने का जारी रहेगा, all the best.